और अब कबर राजानी के शापुरा से है जहां जैपूर दिल्ली हाईवे पर एक नीजी सवारी बस खड़े ट्रक में जागो सी और इस हाथसे में एक युवक की मौके पर ही मुर्ति हो गई महीं करीब डेर दर्जन से व्यदी की यातरी गंभी रूप से घायल हो गई सूचना मिले पर पुलिस मौके पर पहुंची और एम्बूलेंस की सहता से सभी घायलों को अस्पताल में भरती करवाया थारा प्रभारी सीम जाखर ने बताया कि यातरियों से भरी नीजी बस जैपूर से हरिदवार जा रही थी और इसी दुरान ये हाथसा गटित हुआ इसाथ से में थानागाजी निवासी मामराज योगी की मौके पर ही मिर्ति हो गई विम्रतक के परिजनों ने इस बस चालक के खिलाफ लापरवाही बरतने का आरोप लगाया है फिलाल पुलिस अब इस पूरे मामले की गहनता से जांच करने में जुटी है